नई दिल्ली में संसद के केंद्रीय कक्ष में 26 नवंबर को संविधान दिवस पर एक कार्यक्रम का आयोजन किया जाएगा। उन्नीस सौ उनचास में इसी दिन संविधान सभा ने भारत के संविधान को अंगीकार किया था। संविधान दिवस की शुरुआत 2015 से की गई थी। भारत के मोस्ट वांटेड आतंकी दाऊद इब्राहिम के खिलाफ बड़ा खुलासा हुआ है। टेरर फंडिंग मामले की जांच कर रही राष्ट्रीय जांच एजेंसी एनआईए ने अपनी चार्जशाीट में खुलासा किया है कि दाऊद भारत में फिर से आतंकी हमले कराने की फिराक में है। इस साजिश में उसका छोटा भाई शकील भी शामिल है। दोनों ने हवाला के जरिए पाकिस्तान से भारत में 25 लाख रुपये भेजे हैं। इस तरह दोनों ने पिछले चार साल के दौरान 12 से 13 करोड़ रुपये भारत भेजे हैं ताकि यहां आतंकी गतिविधियों को अंजाम दिया जा सके। अखिल भारतीय बैंक कर्मचारी संघ ने 19 नवंबर को बैंक हड़ताल का आह्वान किया है, जिससे पूरे देश में बैंकिंग सेवाएं प्रभावित होंगी। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ मंगलवार को लखनऊ स्थित डीएवी कॉलेज में गुरुनानक देव के प्रकाश पर्व में शामिल हुए। इस अवसर पर मुख्यमंत्री योगी ने कार्यक्रम को संबोधित करते हुए कहा कि सिख गुरुओं का अपना एक गौरवशाली इतिहास है। पूर्व उप प्रधानमंत्री और भारतीय जनता पार्टी के सबसे लंबे समय तक अध्यक्ष रहे लाल कृष्ण आडवाणी आज पचानवे वर्ष हो गए। पार्टी के नेताओं ने उन्हें जन्मदिन के मौके पर बधाई दी। एशिया के सबसे बड़े अमीर अदानी ग्रुप के चेयरमैन गौतम अदानी एक बार दुनिया के अरबपतियों की लिस्ट में दूसरे पायदान की ओर अपने कदम मजबूती से बढ़ा दिए हैं। ब्लूमबर्ग बिलियनियर इंडेक्स की ताजी सूची में अदानी अब दूसरे नंबर पर काबिज बर्नार्ड अर्नाल्ट से केवल सात अरब डॉलर की दूरी पर हैं। अमेरिका के पूर्व राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप का कहना है कि वह 15 नवंबर को एक बेहद बड़ी घोषणा करने जा रहे हैं। डोनाल्ड ट्रंप 2024 में फिर से चुनाव लड़ने पर विचार कर रहे हैं। ट्रंप ने राष्ट्रपति का पद छोड़ने के बाद रिपब्लिकन पार्टी पर अपनी पकड़ बनाए रखी है। Table tennis star Achanta Sharath Kamal को चयन समिति द्वारा मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार के लिए अनुशंसित किया गया है। वहीं बैडमिंटन के स्टार खिलाड़ी लक्ष्य सेन और निखत जरीन मुक्केबाजी को अर्जुन पुरस्कार के लिए नामित किया गया है। सिख समाज के दसवें व अंतिम गुरु गोविंद साहिब के चार साहिबजादों को समर्पित देश का पहला ऐतिहासिक चार साहिबजादे पार्क का गुरु नानक के प्रकाशोत्सव पर आज लखनऊ के आलमबाग में शिलान्यास किया गया। उप मुख्यमंत्री ब्रजेश पाठक, कृषि राज्य मंत्री बलदेव सिंह औलख व महापौर संयुक्ता भाटिया ने पार्क का शिलान्यास किया। लखनऊ विश्वविद्यालय से संबद्ध शिया पीजी कॉलेज में 16 नवंबर को बड़े स्तर पर रोजगार मेला आयोजित किया जा रहा है। क्षेत्रीय सेवायोजन कार्यालय के सहयोग से लगने वाले इस रोजगार मेले में करीब 50 कंपनियां छात्र व छात्राओं को जॉब ऑफर देने के लिए मौजूद रहेंगी। चीन ने दक्षिण चीन सागर का पूरा का पूरा हिस्सा चीन में मिलाने के लिए काफी आक्रामक तैयारी शुरू कर दी है। रिपोर्ट्स के मुताबिक चीन ने दक्षिण चीन सागर में स्थित टापुओं मिसाइलों और विनाशक हथियारों से लैस करना शुरू कर दिया है, जबकि चीन के राष्ट्रपति शी जिनपिंग ने पूर्व अमेरिकी राष्ट्रपति बराक ओबामा से वादा किया था कि वो टापुओं का इस्तेमाल सैन्य इस्तेमाल के लिए नहीं करेंगे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आज भारत की जी ट्वेंटी की अध्यक्षता का लोगो, थीम और वेबसाइट का अनावरण किया। ये लोगो, थीम और वेबसाइट भारत के संदेश और दुनिया के प्रति उसकी व्यापक प्राथमिकताओं को प्रतिबिंबित करते हैं।